प्योर गिर नसल की गाई मिले वे भी इस कीमत में जो आपके लिए एक शांदा चोईस हो सकती है नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फार्म टोक और मैं जैपाल सिंग राठोड हर घर देशी गोवन्स हर खुंटे देशी गोवन्स इस मुहिम को पूरा करने के लिए आज मैं गिर नसल की गाई पर वीडियो लेकर आया हूँ जो सेकेंड लेक्टेशन की है यानि कि अपने दूसरे ब्यांत की है जैसा की वीडियो में आप देख पा रहे हैं शानदार हाइट लियेवे सुंदर सींग चोडा माथा और लंबा गलकंबल एवरेज साइज की नाभी ये सेकेंड लेक्टेशन की गाई यानि कि अपने दूसरे ब्यांत के अंदर है और पहले ब्यांत में ही इस गाई ने दस लिटर से अधिक दूद दिया है इस बार इस गाई को रंचोड बाई मेर जो विलेज मांडवा बावनगर गुजरात के रहने वाले हैं वे इसे सेल के लिए फेलिबल करवा रहे हैं ये इस गाई को अभी बेचने के इच्छुक हैं और इस बार ये उम्मीद कर रहे हैं कि ये 12 लीटर के आसपास दूद जरूर से बनाएगी आठ मेने की ये प्रेगनेंट है एक मेना इस गाई को भी ब्याने में सेज बचा है दूसरे ब्यात में गिर नसल की गाई आपको मिले वे आपके लिए एक अच्छी चोईश हो सकती है क्योंकि अधिक बार भी आईवी गाएं आपके लिए लंबे समय तक दूद देने वाली नहीं होती है इस गाई के आप कान का साइज देख सकते हैं बड़े सुन्दर लंबाई लिये वे साथ ही गलकंबल बड़ा ही सुन्दर है और जो कलर है वे भी बड़ा शांदार है जो वाइट और ब्राउन करर में है जिसे काबरी का जाता है ये काबरी गाए गिर नसल की शांदार है जो दूसरे ब्यात में आपको मिल रही है इस गाए की कीमत रंचोड भाई मेर ने 51,000 उपर डिमांड की है जो आपके लिए एक अच्छी कीमत जायज कीमत है गिर नसल की गाए के अंदर गिर नसल की गाएं साधार्मत आपको इस कीमत में नहीं मिलेंगी इस गाए की जो दूछ चमता है वे भी उंदा है और जैसा इसकी आईट पीट पुट्टे की लेंथ आप देख पा रहे हैं वे भी शांदार से उपर है आप देख सकते हैं इसका सोभाव भी काफी सरल है साथ ही जो ब्याने में इसका टाइम बचा है वे एक मेना एक मेने में अडर डॉलप्मेंट भी काफी तेजी से होगा आज साथ है वीडियो आपको पसंद आया होगा धन्यवाद दोस्तों